Hello friends, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे दो मेडिसिन के बारे में जो कि एमर्जिनसी में यूज किया जाता है वो लाइब सेविंग मेडिसिन है ठीक है फ्रेंट्स मतलब कि आप इस medicine को heart failure में यूज कर सकते हैं, heart attack में यूज कर सकते हैं और enzyme जैसे condition में आप इसको यूज कर सकते हैं क्योंकि आपके पास में, घर के पास में hospital नहीं होता, ambulance को call करने से वो नहीं आता, dairy करता है, उस time आप इस medicine को दे कर patient का जान भी बचा सकते हैं friends क्या होता है कि किस time heart attack आएगा, heart failure हो जाएगा, किसी को भी कुछ पता नहीं होता, sudden हो जाता है, इसके लिए आप इस medicine को घर में रख सकते हैं, emergency के लिए fast medicine है, sorbit rate, यह 5 mg रहता है और 10 mg रहता है, आप 5 mg रख सकते हैं घर में, इसको दिया जाता है, जिस time heart attack होने से उस time दे, आप कैसे पता कर सकते हैं, patient के left side में पहन होगा, heart के जगा, chest में बहुत जोर सी पहन होगा, उस time इस tablet को दिया जाता है, तो friends, अभी जान लेते हैं, इस tablet को खाना कैसे होता है, इस tablet को निगलना नहीं होता है, jeep के निचे इसको रखना होता है, ठीक है, jeep के निचे रखना होता है, इस tablet को, दूसरा जो tablet है, उसका नाम है aspirin, ठीक है, इसको पानी के साथ लेना होता है, दोस्तों, इसको निगलना होता है पानी के साथ सर्विटल टाबलेट को आपको जीब के नीचे रख के चूसना है और आश्परिन टाबलेट को आपको पानी के साथ लेना है इन दोनों टाबलेट को खाने के बाद आप ठीक हो जाएंगे ठीक है और फ्रेंट्स इन दोनों टाबलेट के लेने के बाद आ और उसके बाद आप अपने डक्टर को दिखाना होगा ठीक है डक्टर के पाद जरूर से जाना ठीक है दोस्त